किताबें पढ़ने वक्त क्या कभी नींद आने लगी है आपको? आप सोचेंगे कि ये भी कोई बात हुई भला, क्योंकि कौन सा ऐसा इंसान होगा जिसे कभी किताबें पढ़ते पढ़ते नींद ना आई होगी। Exams का सीजन चल रहा है और ऐसे में कई बच्चों ने ये ताने सुने होंगे कि books उठाते ही इसे नींद आने लगती है। ताने छोड़ भी दे तो आपने अक्सर अपने बड़ों को ये कहते हुए सुना होगा कि अगर तुम्हें रात में नींद नहीं आ रही है तो कोई किताब उठाकर उसे लेकर लेट जाओ और पढ़ो, थोड़ी देर में नींद आने लगेगी। और ये हाल सिर्फ बच्चों का ही नहीं है, बड़ों को भी अपने आप ही किताबें पढ़ते वक्त झपकी लगने लगती है या फिर नींद आने लगती है। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं, हर चीज के पीछे होता है एक कारण, तो इसके पीछे भी जरूरी होगा। क्या आप जानते हैं कि आखिर क्यों किताबें पढ़ते ही हमें नींद आने लगती है? क्या है इसके पीछे के कारण? अगर आपको या आपके बच्चे को किताब खोलते ही नींद आने लगती है तो इससे बचने के क्या-क्या उपाय हैं, सब कुछ बताएंगे आपको। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है शांभवी शर्मा। आप Janta Junction का स्पेशल सेगमेंट kyaapjantehain देख रहे हैं। देखिए, कई लोगों को लगता है कि पढ़ाई से छुटकारा पाने के लिए बच्चे ऐसा करते हैं, मतलब कि जब पढ़ने कहा जाए तो जानबूझकर आलस में किताबें लेकर सो जाते हैं। लेकिन अगर आप वैज्ञानिकों की सुनेंगे तो उनके हिसाब से ये कोई बहाना नहीं है, बल्कि इसके पीछे है ठोस वजह। तो आज आपको इसका कारण बताएंगे, साथ ही पढ़ते पढ़ते सोने से परहेज करने के लिए कुछ कारगर टिप्स भी देंगे। उसके पहले अगर आप भी किताबें पढ़ते हुए सो जाते हैं तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं। देखिए, कितनी बार हमने पढ़ाई के दौरान रिवीजन और लर्निंग जैसे शब्दों को सुना है, यानी दोहरा कर पढ़ना या फिर कुछ याद करना कंठस्थ तौर पर। तो हम जब भी पढ़ने जाते हैं तो कई टीचर्स, यहाँ तक कि हमारे माता-पिता भी हमें बोलते हैं कि कई बार पढ़ने से दिमाग में उस चीज़ को हम घर कर लेते हैं, यानी कि उस चीज़ को आसानी से याद कर लेते हैं। ऐसे में जब भी हम किताब से पढ़ाई कर रहे होते हैं तो हमारा दिमाग उस जानकारी को, उस चैप्टर की हर चीज़ को फीड करने में तुरंत जुट जाता है, यानी कि उसके लिए प्रयास करने लगता है और सारा दबाव या प्रेशर हमारी आंखों पर पड़ता है। ऐसे में इस प्रेशर के कारण एक समय के बाद हमारी आंखों के पास के मसल्स यानी कि मांसपेशियां थकने लगती हैं, नतीजन शिथिल पड़ने लगती हैं, जिस कारण एक सिग्नल जो दिमाग को जाता है वो उसे दिमाग को थका देता है, हमारे दिमाग को वो सिग्नल कमजोर कर देता है। नतीजन थोड़ी ही देर में दिमाग भी थक जाता है और किताबें पढ़ने वाले व्यक्ति को तुरंत नींद आने लगती है। साथ ही साथ पढ़ाई करने वक्त हमारा शरीर भी आराम की मुद्रा में आमतौर पर होता है, क्योंकि सारा काम आंखें और दिमाग कर रही होती हैं। ऐसे में इंसान का शरीर भी शिथिल पड़ जाता है और नतीजन आंखें और दिमाग एक समय के बाद सुस्त पड़ जाती हैं और फिर नींद आने लगती है।
इसको आप ऐसे समझिए कि जब भी हम बस, ट्रेन, कार, यहाँ तक कि बाइक या स्कूटी से भी सफर कर रहे होते हैं तो एक समय के बाद हमें नींद आने लगती है, जो कि बहुत ही हल्की नींद होती है, क्योंकि इस सफर की प्रक्रिया में भी इंसान का शरीर आराम की मुद्रा में होता है, यानी कोई एक्टिविटी नहीं कर रहा होता है, यानी कि चल फिर नहीं रहा होता है। सिर्फ इंसान की आंखें और दिमाग काम कर रही होती है ऐसी परिस्थिति में। तो जब भी इंसान का सिर्फ दिमाग और आंख काम कर रहा होता है मगर शरीर शांत होता है, तब उस परिस्थिति में हमारे शरीर और आंखों के पास की मांसपेशियां शिथिल पड़ जाती हैं और हमें नींद आने लगती है। यही कारण है कि हमेशा पढ़ाई करने वक्त कुछ मुद्राओं का पालन करने की सलाह देते हैं साइंटिस्ट। तो सबसे पहले अगर आप पढ़ने वक्त लेट कर या फिर बिस्तर पर सोकर पढ़ेंगे तो आपका शरीर और आराम की मुद्रा में जाने लगेगा और अपना लेगा उस मुद्रा को, ताकि आपका दिमाग थक जाए, तुरंत ही आपको नींद आने लगेगी। लेकिन वही अगर आप कुर्सी और टेबल पर बैठकर पढ़ेंगे, यानी कि चेयर और टेबल पर बैठकर पढ़ाई करेंगे, तो आपको जल्दी नींद नहीं आएगी, क्योंकि आपका शरीर अलर्ट मोड में रहेगा। पहले के लोग अक्सर ये कहते थे कि कम रोशनी में पढ़ते थे हम लोग, काफी स्ट्रगल करते थे हम लोग। ये किस्से आपने भी सुने होंगे, खास तौर पर ताने के तौर पे। लेकिन अगर आप कम रोशनी में पढ़ेंगे तो आपकी आंखों को ज्यादा थकावट होगी और नतीजन नींद आएगी। तो पढ़ने वाली जगह पर अच्छी लाइट रखें, भरपूर रोशनी रखें। कहते हैं कि जब मुंह पर साफ हवा लगती है, फ्रेश हवा लगती है, तो नींद नहीं आती है, बल्कि दिमाग ठंडा रहता है, फ्रेश रहता है। तो ऐसे में एक्सपर्ट्स का मानना है कि पढ़ने की जगह पर यदि हवादार खिड़की हो तथा रोशनी हो तो नींद नहीं आती है, शरीर एक्टिव रहता है। अक्सर आप ज्यादा खा लेते हैं तो आपका शरीर आराम चाहता है, यानी कि अक्सर ये दिन के समय में आपने गौर किया होगा। तो कभी भी पढ़ने के पहले भर पेट खाना नहीं खाएं, बल्कि हल्का भोजन करें ताकि नींद ना आए। पढ़ने के वक्त जब भी हल्की थकावट हो तो पानी पी लें और मुंह धो लें, दिमाग तुरंत अलर्ट हो जाएगा। कुछ खाने की चीज जैसे कि बिस्किट या फिर हल्का स्नैक्स खाते रहने से आपका दिमाग एक्टिव रहता है और नींद नहीं आती है। चूंकि कैफीन प्रसिद्ध है नींद रोकने के लिए, तो चाय या कॉफी भी अच्छा उपाय होता है नींद से बचने के लिए। ये कुछ तरीके आपको मदद करेंगे पढ़ाई करने वक्त सोने से बचने। और बाकी मिला जुलाकर अगर आपने अच्छी और पर्याप्त यानी कि सफिशिएंट नींद ली है तो वैसे भी आपका दिमाग और शरीर अच्छा खासा एक्टिव रहेगा और आप पूरे दिन अच्छे से पढ़ाई कर पाएंगे। अब इस वीडियो को यहीं समाप्त कर रहे हैं। वीडियो को सभी लोगों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। आप हमें Facebook पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करिएगा, YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही रील्स पर हमें फॉलो करना मत भूलिएगा। कैमरा विशाल संभाल रहे थे, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।